Now we will discuss about exchange of gases. तो एक्सचेंज of gases हम लोग लंग्स का स्ट्रक्चर डिस्कस कर चुके हैं। लंग्स में आपने देखा है कि डिफरेंट टाइप के एलोलाइज होते हैं और वो एलोलाइज हैं वो primary site of exchange of gases हैं। इन्हीं एलोलाइज के अंदर ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज होता है। इसके अलावा एक दूसरा स्थान और है जहां पर एक्सचेंज होता है, दूसरी जगह और है। कहाँ होता है ये? ब्लड एंड टिश्यूज के बीच में। ये ब्लड जो सर्कुलेट होते हुए टिश्यूज के पास पहुंचता है तो वहां पर भी एक्सचेंज होता है। आप यहाँ पे देख रहे हैं ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है, यहाँ पे ऑक्सीजन चला जा रहा है टिश्यूज के अंदर, ये टिश्यूज हैं और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रही है। इसका अपोजिट यहाँ हो रहा है, यहाँ O2 entry कर रही है और CO2 release हो रही है। तो जो प्रोसेस यहाँ हो रही है इसी का ठीक अपोजिट यहाँ पे हो रहा है। तो इस तरह से ये पूरी प्रोसेस होती है। अब सवाल ये है कि ये क्यों होता है तो और कैसे होता है। तो यहाँ पे ये जो एक्सचेंज हो रहा है वो सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू होता है और ड्यू टू प्रेशर या कंसंट्रेशन ग्रेडियंट की वजह से। बेसिकली ये जिसका बेसिस है वो प्रेशर या कंसंट्रेशन ग्रेडियंट है। किसका प्रेशर या कंसंट्रेशन ग्रेडियंट? ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं पार्शियल प्रेशर क्या होता है, अगर कोई गैसेस का मिक्सचर है उसके अंदर जो गैस जितना कंट्रीब्यूशन होता है, जितना परसेंटेज होती है, उसके हिसाब से उसका पार्शियल प्रेशर होता है। तो एक ओवरऑल जो गैस होगा उसका प्रेशर होगा और उसमें जो जो गैसेज हैं उनका अलग अलग प्रेशर, पार्शियल प्रेशर होता है। तो उसी पार्शियल प्रेशर के बारे में हम लोग देखेंगे कि एटमॉस्फेरिक एटमॉस्फेरिक एयर में कितना, किस गैस का पार्शियल प्रेशर या कंसंट्रेशन होता है और एल्वियोलाई के अंदर कितना होता है, ब्लड के अंदर कितना होता है और बॉडी टिश्यूज के अंदर कितना होता है, क्योंकि इसी बेसिस पर हमारा डिफ्यूजन बेस्ड होता है। तो इस डायग्राम में आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको दिखाई पड़ रहा है जो बाहर से एटमॉस्फेरिक एयर आती है उसका जो प्रेशर होता है 159 होता है, लेकिन जब एल्वियोलाइज में आती है तो थोड़ा सा कम होता है, 104 होता है। तो एटमॉस्फेरिक एयर जब एंटर करती है एल्वियोलाइज के अंदर, लंग्स के अंदर, तो उसका जो ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर होता है 104 मिलीमीटर एच जी मरकरी है ना, तो इतना इसका पार्शियल प्रेशर होता है। और इस एल्वियोलाई के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड का जो कंसंट्रेशन होता है वो 40 होता है, 40 मिलीमीटर एच जी होता है। इसके अलावा जो आप देखिए तो फिर ब्लड के अंदर ये पहुंचता है, यहाँ पे ऑक्सीजन डिफ्यूजन के थ्रू ब्लड में पहुंचती है। क्यों ब्लड, ब्लड में पहुंचती है? क्योंकि ब्लड आप देख रहे हैं ये सिस्टेमिक वेन से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जा रहा है हार्ट में, हार्ट से फिर ये लंग्स में जाता है, आप पढ़ चुके हैं। तो अब यहाँ पे क्या होगा, इसके अंदर जो ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन है वो 40 मिलीमीटर एच जी है, ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन इसमें कम है और CO2 का कंसंट्रेशन कितना है, PCO2 is 45 and PO2 is 40। तो जब ये ब्लड पहुंचेगा लंग्स के अंदर तो लंग्स के अंदर क्या होगा, यहाँ पे 45 है, यहाँ पे 40 है, तो CO2 क्या होगा, इसमें से निकल के एल्वोलाई में चले जाएगा। इसमें 45 है CO2 का कंसंट्रेशन, यहाँ पे 40 है, तो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होगी। अब ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन 104 है और इस ब्लड में कितना है, 40 है, तो ऑक्सीजन इसमें अंदर को आ जाएगी। अब ये ब्लड ऑक्सीजनेटेड हो गया, अब ये ब्लड ऑक्सीजनेटेड हो गया। अब इसमें ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड कंसंट्रेशन कितना कितना होगा, एक्सचेंज होने के बाद कितना कितना होगा, तो इसको बोलेंगे हम लोग ऑक्सीजनेटेड ब्लड, क्योंकि ऑक्सीजनेशन हो चुका है। तो इसमें अब PO2 का कंसंट्रेशन 95 मिलीमीटर Hg होगा। यहाँ 104 था, लेकिन यहाँ पे 95 होगा। एकदम 100% नहीं होता, थोड़ा बहुत रह जाता है यहाँ पे। जब भी कोई चीज़ हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन पे जाएगी तो ऐसा जरूर नहीं कि 100% डिफ्यूजन हो, थोड़ा बहुत उसमें रह सकता है, इस एल्वोलाई के अंदर बची रह सकती है। तो यहाँ 95 मिलीमीटर Hg होता है नॉर्मल कंडीशन में, और PCO2 अब 45 से कितना हो गया, 40 हो गया, यानी 5 मिलीमीटर करीब जो है Hg वाला प्रेशर वाली जितनी कार्बन डाइऑक्साइड थी वो यहाँ पे एक्सचेंज हो गई। क्यों हो गई, देखिए यहाँ भी 40 है, यहाँ भी 40, PCO2 का कंसंट्रेशन इसमें भी 40 है, इसमें भी 40 है, यानी जब यहाँ से CO2 तब तक रिलीज होगी जब तक दोनों तरफ का कंसंट्रेशन बराबर नहीं हो जाए। तो इसके अंदर भी 40 हो गया, इसके अंदर भी 40, तो अब उसके बाद डिफ्यूजन नहीं होगा। तो इस तरह से ये 45 से 40 आएगा। आप एक क्वेश्चन ये कर सकते हैं कि 40 है तब भी तो ज़्यादा ही है, लेकिन ऐसा नहीं है। बॉडी के हिसाब से मेन तो हमारी ज़रूरत कार्बन डाइऑक्साइड की नहीं होती, मेन ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, और 40 पे वो टॉक्सिक नहीं होता है, 45 पे टॉक्सिसिटी आना शुरू होती है। तो इस तरह से 45 से 40 पर आ जाता है उसका प्रेशर कार्बन डाइऑक्साइड का। तो 40 CO2 का कंसंट्रेशन होना फैटल नहीं है, रिस्की नहीं है, इसलिए 40 कंसंट्रेशन रह सकता है ब्लड के अंदर। इसके बाद हम आते हैं, हमने देख लिया डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में देख लिया ये इसका रेशियो, और ऑक्सीजनेटेड ब्लड में देख लिया, ठीक है। ये सिस्टेमिक वेंस में बहता है, ये सिस्टेमिक आर्टरीज में बहता है, आर्टरीज और वेंस, सॉरी वेंस और आर्टरीज इधर आप देख रहे हैं। तो वेंस के अंदर ऑलरेडी ब्लड में ऑक्सीजन कमी होती है, इसीलिए तो इसका कलर ब्लूइश होता है, इसका कलर रेडिश होता है, क्योंकि इसमें ऑक्सीजन ज़्यादा होती है। हिम, जब हीमोग्लोबिन ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है तब ये रेड कलर का हो जाता है। वही जब ऑक्सी हीमोग्लोबिन हीमोग्लोबिन में चेंज होता है तो उसका कलर कैसा होता है, ब्लूइश कलर आ जाता है। तो इस तरह से ये हल्का सा ब्लूइश कलर होता है, इसका हल्का और का रेडिश कलर होता है। तो ये हो गया आपका डिफरेंट कंसंट्रेशन लेवल। अब हम बॉडी टिश्यू के बारे में बात कर रहे हैं, तो बॉडी टिश्यू में आप देख रहे हैं PO2 का जो कंसंट्रेशन होता है वो कितना होता है, 40 होता है, और PCO2 का 45। तो जब भी यहाँ पर ऑक्सीजनेटेड ब्लड आएगा क्या होगा, ऑक्सीजन इसमें अंदर को आएगी और CO2 इसमें रिलीज होगी, तो वही एक्सचेंज यहाँ भी होगा। तो ये कंसंट्रेशन डिफरेंस या पार्शियल प्रेशर का डिफरेंस है, इसी की वजह से ये सारा एक्सचेंज होता है सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू। तो इसको आप लोग को हम लोग फिर बाद में इसको चार्ट के माध्यम से भी एक्सप्लेन करेंगे कि कौन सा कितना होता है। ये चीज़ें आपको याद भी रखनी पड़ेंगी कि किस तरह से होता है। और सबसे बड़ी बात है, इसमें जो आपका ये जो यहाँ पे एल्वोलाइज होता है, इसके बीच में ये जो इनकी जो मेम्ब्रेन होती है बहुत थिन होती है, यूनि सिंगल लेयर मेम्ब्रेन होती है, इसकी वजह से इसमें आसानी से डिफ्यूजन हो पाता है। ठीक है, तो ये आपका इस तरह से है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि gradient is present for CO2 in opposite direction, यानी कि tissues to blood and blood to alveoli. तो ऑक्सीजन का जो है आपने डायरेक्शन देखा, alveoli to blood and blood to tissues, जबकि कार्बन डाइऑक्साइड के केस में ये अपोजिट होगा। कैसे? Tissues to blood and blood to alveoli. इस तरह से ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज इसमें चलता रहता है। अब दूसरी बात यह है कि solubility of CO2 is 20 to 25 times higher than that of O2। जो ब्लड के अंदर सॉल्युबिलिटी होती है CO2 की, वो 20 टू 25 टाइम्स हायर होती है। ठीक है, तो इससे होता क्या है, फायदा क्या होगा, the amount of CO2 that can diffuse through the diffusion per unit membrane in in the partial passage much higher compare to the O2। कहने का मतलब ये है कि डिफ्यूजिबिलिटी ज़्यादा होने की वजह से जहां पर CO2 का कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा तो वो जिस, जिस तरफ को कंसंट्रेशन कम होगा वो तेजी से डिफ्यूज होगा, क्योंकि उसकी, अ, जो सॉल्युबिलिटी होती है वो ज़्यादा होती है, तो डिफ्यूजन इसमें फास्ट होगा। कल कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि सॉल्युबिलिटी ज़्यादा होने की वजह से ये जो आपका डिफ्यूजन होगा CO2 का वो ज़्यादा इजीली होगा, ज़्यादा तेज़ी से होगा। कहने का मतलब खास करके टिश्यूज लेवल पर अगर हम इस चीज़ को समझने की कोशिश करें तो टिश्यूज के अंदर जो सेल्स हैं उनके अंदर CO2 का कंसंट्रेशन अगर 45 है और यहाँ पर 40 है, तो बहुत तेज़ी से ये डिफ्यूज होगी कहाँ पे, ब्लड के अंदर। तो ब्लड के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज टिश्यूज से ब्लड के अंदर बहुत तेज़ी से होगा, क्योंकि इसकी सॉल्युबिलिटी इसके अंदर ज़्यादा होती है, तो बहुत जल्दी से ये रिलीज होगा। ठीक है, तेज़ी से रिलीज होगा ये, और रिलीज होकर के फिर यहाँ के एल्वोलाइज के अंदर एक्सचेंज होगा इसका तेज़ी से। वो इसीलिए होगा क्योंकि इनकी डिफ्यूजिबिलिटी थोड़ी सी फास्ट होती है, इसीलिए टिश्यूज के अंदर बहुत क्विक एक्सचेंज हो पाता है। और in respect to O two, O two का उतना तेज़ी से वो नहीं होता। O2 का जो सॉल्युबिलिटी है ब्लड के अंदर मतलब CO2 के रिस्पेक्ट में कम होता है, वैसे तो होता ही है। अब इसके बाद हम लोग डिस्कस करते हैं कि इसका जो स्ट्रक्चर है इसके बारे में थोड़ा सा एल्वोलाइज के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं कि एल्वोलाइज का स्ट्रक्चर आप यहाँ पे देख रहे हैं। ये एक एल्वोलाई है और ये कैपिलरी है जो उस एल्वोलाइज के चारों ओर, अ, राउंडेड होती है और इसके बीच में एक मेम्ब्रेन होती है जिसको हम लोग बेसमेंट मेम्ब्रेन बोलते हैं। तो ये एल्वोलाई की जो वॉल है ये भी यूनिसेलुलर है, किस चीज़ की बनी है, स्क्वैमस एपिथेलियम। तो alveolar wall is made up of squamous epithelium, it is one celled thick structure, ये वन सेलर थिक है ये। इसी तरह कैपिलरीज का भी जो वॉल होती है, एंडोथेलियम जो होती है, वो भी वन सेल्ड थिक होती है। अब बीच में एक हल्का सा बेसमेंट मेम्ब्रेन की तरह होता है। अब यहीं पे चूंकि ये थिन लेयर है तो इसके बीच में डिफ्यूजन बहुत ईजिली होता है और बहुत फास्ट रेट से हो सकता है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा कोई रुकावट नहीं होती, बहुत ज़्यादा थिकनेस नहीं होती है, इसलिए यहाँ पे और जो अगर हम टोटल थिकनेस देखें दोनों की मिला करके तो इसमें क्या थिकनेस होगी, लेस देन वन मिलीमीटर। ये पूरी जो थिकनेस होगी यहाँ से यहाँ तक, इन दोनों को अगर हम मिला लें तो, तो भी एक मिलीमीटर से कम ही होगी, बहुत कम होगी, ठीक है। तो इसलिए ये, ये इस जो एनवायरनमेंट है यहाँ एलोलाइज का, एंडोथेलियम का, ये इस एक फेवरेबल कंडीशन देता है, एक स्ट्रक्चर इस तरह का है कि यहाँ पे ट्रांस जो डिफ्यूजन है वो ट्रांसफ़र है जो गैसेज का, वो एक्सचेंज है वो तेज़ी से हो सकता है, बहुत बिना किसी रुकावट के। इस तरह से ये पूरा हमारा लंग्स डिज़ाइन है कि वहाँ पे गैसियस एक्सचेंज बहुत इजीली हो सकता है। और सी ओ टू का आपने समझ ही लिया कि वो उसका इजीली वो टिश्यू से किस तरह से रिलीज हो पाता है, क्योंकि उसकी जो सॉल्युबिलिटी होती है वो ज़्यादा होती है, वो तेज़ी से रिलीज हो पाता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि पूरा एक्सचेंज होता है टिश्यूज़ के अंदर, किस तरह से आपने देखा और कौन सी ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन कितना होता है। इसको थोड़ा हम लोग और डिटेल में चर्चा करते हैं। इससे पहले थोड़ा हम ये जान लें कि blood is a medium for transport of oxygen and carbon dioxide. दूसरी चीज, amount about ninety seven percent of O two is transported by RBC. जो 97% आपका जो ऑक्सीजन है वो आरबीसी के थ्रू होता है। उसमें क्या होता है, हीमोग्लोबिन किसमें चेंज हो जाती है, ऑक्सी हीमोग्लोबिन में, एचबी से एचबीओ टू बन जाता है। इस तरह से बाकी थ्री परसेंट करीब ओ टू डिजॉल्व स्टेट में भी हो सकता है, हालांकि ये बहुत कम होता है। और सी ओ टू की बात करें तो nearly twenty to twenty five percent of C O two is transported by RBC. तो इतना परसेंट करीब twenty to twenty five percent C O two जो है वो आ, आपके हीमोग्लोबिन के साथ जुड़ करके भी आरबीसी के थ्रू भी होती है। और सेवेंटी परसेंट जो है वो प्लाज्मा में बाइकार्बोनेट आयन के फॉर्म में, बाइकार्बोनेट कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर मिलकर के बाइकार्बोनेट आयन बनाता है, उस फॉर्म में वो ट्रांसपोर्ट होती है। Seven percent of what is dissolve, seven percent direct dissolve होकर के डिफ्यूज हो सकती है, लेकिन जो मेनली कार्बन डाइऑक्साइड का जो डिफ्यूजन है वो बाइकार्बोनेट आयन के फॉर्म में सी ओ टू का कंडक्शन ब्लड के अंदर होता है। ये आप ध्यान रखिएगा कि सेवेंटी परसेंट या मोस्ट ऑफ the percentage जो है बाइकार्बोनेट आयन के फॉर्म में होता है। एच टू और सी ओ टू मिलकर के कार्बोनिक एसिड बनाती है, फिर कार्बोनिक एसिड टूट करके बनाता है आपका बाइकार्बोनेट आयन। तो इसके बारे में हम लोग आगे चर्चा करेंगे कि ये किस तरह से होता है। इससे पहले हम लोग ये देख लेंगे पार्शियल प्रेशर किसका कितना होता है। इसके बारे में एक चार्ट है, इसको हम आपको दिखाना चाहते हैं, तो उसको आप ध्यान से देखिएगा।
तो यहाँ पे एक आप एक चार्ट देख रहे हैं, इसमें आपका डिफरेंट कंसंट्रेशन दिखाया गया है डिफरेंट लेवल पर। तो इसमें आप देखिए ध्यान से, यहाँ पे जो O2 है, रेस्पिरेटरी गैसेज कौन कौन सी हैं, O2 और CO2 है, इसका डिफरेंट कंसंट्रेशन यहाँ पे दिया गया है। इसको हम लोग और थोड़ा सा फिर आप एटमॉस्फेरिक एयर में जैसा कि हम लोग चर्चा कर रहे थे कि O2 का जो पार्शियल प्रेशर होता है 159 मिलीमीटर एचजी होता है, वही जब एल्वोलाई में पहुंचती है तो उसका कंसंट्रेशन हो जाता है 104। वही हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे थे कि 104 होता है कंसंट्रेशन। इसके बाद फिर जो ब्लड के अंदर, अगर ब्लड के अंदर हम बात करें तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड के अंदर कितना होता है, 95। ऑक्सीजनेटेड ब्लड के अंदर 95 होता है, हम लोग ये डिस्कस कर रह चुके हैं अभी ऊपर में। और वही डीऑक्सीजनेटेड ब्लड के अंदर 40 होता है। और टिश्यूज के अंदर भी जो नॉर्मल ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन होता है वो कितना होता है, 40 होता है। यहाँ पे डायग्राम में भी आप देखिए, यहाँ 40 लिखा है। इसी तरह ऊपर के डायग्राम में ये चीज़ें दी हुई हैं कि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन कितना कहाँ होता है। तो लगभग आप इस चीज़ को देख चुके हैं। अब इसमें बस एटमॉस्फेरिक एयर में अगर कार्बन डाइऑक्साइड का हम देखें तो 0.3% है ना होती है। एटमॉस्फेरिक एयर में कार्बन डाइऑक्साइड 0.3 होती है, 0.3 परसेंटेज में होती है। इसके अलावा एल्वोलाइज के अंदर 40, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में 45। अब यहाँ पे 45 है, यहाँ 40 है, तो इधर से इधर को डिफ्यूज आउट हो जाएगी और ऑक्सीजनेटेड ब्लड में फिर वो 40 हो जाएगा, जैसा कि हम लोग अभी ऊपर डिस्कस कर चुके हैं। टिश्यूज के अंदर 45 होगा, तो 45 और 40 ये रेशियो चलता है इसका। जबकि हम लोग अगर ऑक्सीजन के उसमें डिफरेंस में देखते हैं तो वहाँ पे थोड़ा डिफरेंस है, वहाँ एल्वोलाइज के अंदर 104 है, डीऑक्सीजनेटेड में 40 है और ऑक्सीजनेटेड ब्लड में 95 है और टिश्यूज में भी 40 है। तो इस तरह से ये पूरा रेशियो ये आपको याद रखना पड़ेगा कि कहाँ पे कौन सा कंसंट्रेशन होता है। इसके बेसिस पे हम इस चीज़ को एक्सप्लेन कर सकते हैं। पार्शियल प्रेशर डिफरेंस होने की वजह से सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू गैसियस एक्सचेंज होता है। कहाँ होता है? लंग्स के एल्वोलाइज के अंदर। और एल्वोलाइज का स्ट्रक्चर भी आप समझ गए होंगे कि किस तरह से होता है, कैपिलरीज और एल्वोलाई के बीच में थिन लेयर होने की वजह से किस तरह से एक्सचेंज होता है, इस चीज़ को भी आप समझ गए होंगे। तो ये एक पूरा जनरल मेथड है, जनरल क्राइटेरिया है कि किस तरह से एक्सचेंज होता है और क्यों हो पाता है पार्शियल प्रेशर के डिफरेंस की वजह से सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू। तो इस तरह से आपने diagrammatic representation of exchange of gases at alveolus and body tissues, दो जगह आपने देखा, एल्वोलस में और बॉडी टिश्यूज के बीच में देखा। And transport of oxygen and carbon dioxide, तो कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट कैसे होता है इस चीज़ को भी आप समझ गए होंगे।